गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम करेंगे कुछ सामान्य सी जो अशुद्धियाँ हमें देखने को मिलती है शब्दों में, वाक्यों में, एक बार हम फिर से उनकी पुनरावृत्ति करेंगे। और सभी बच्चे, मैं आशा कर रही हूँ कि आप सभी घर पर अपना भी ध्यान रख रहे हो और अपनी तैयारी भी अच्छे से कर रहे होंगे। और अगर अभी तक भी आपने हिंदी की बुक नहीं उठाई है रिवीजन के लिए तो आप बहुत लेट हो चुके हो, क्योंकि आपका एग्ज़ाम इतना इजी नहीं होगा। सभी बच्चे अपनी रिवीजन स्टार्ट कर दीजिए, लिख कर तैयारी करनी है तो अपने पास में हाथ में अपने पेन पेंसिल ज़रूर रखें। रफ़ नोटबुक आपके पास होनी चाहिए जिसमें आप अपनी बुक से देखकर और ख़ुद से सॉल्व कीजिए अभ्यास कार्य जितना भी बुक का दिया गया है। तत्पश्चात आप सम कंप्लीट उसको लिख लिख कर प्रैक्टिस करो। जो आपको नहीं आ रहा प्रश्न वो आप मेरे से पूछिए और लिख कर लेकिन प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। तो चलिए चलते हैं कुछ असामान्य, कुछ सामान्य सी यानी कि कॉमन सी, वो कुछ सामान्य अशुद्धियाँ। आपको कुछ शब्द दिए गए हैं नीचे, इनको एक बार ध्यान से देखिए। देखा आपने कि कैसी कैसी मात्राएं लगी हुई हैं, क्योंकि पर बड़ी की मात्रा लगी हुई है। सामग्री में सामग्री लिखा हुआ है, सामग्री शब्द की जगह सामग्री शब्द है। कार्यक्रम है, कार्यक्रम की जगह कार्यक्रम शब्द है। धोखा, पैतृक, पैतृक, ठीक है, पैतृक, पारिवारिक, पारिवारिक, दवाइयाँ, हिंदू, दीपावली। ऐसे जो शब्द लिखे हुए हैं ये गलत है, क्योंकि यहाँ पर हमने देखा कि मात्राओं के कारण जो शब्द लिखे हुए हैं वह सही नहीं लिखे हैं। तो आप देखते हैं इनका जो सही रूप है वो क्या है, नीचे देखिए। उपर्युक्त सभी शब्द अशुद्ध है। इनका प्रमुख कारण है शब्दों के स्वरूप का ठीक ज्ञान ना होना। शब्दों के स्वरूप का ठीक ज्ञान ना होना। क्षेत्रीय प्रभाव के कारण उच्चारण में अशुद्धियाँ हो जाती है। क्षेत्रीय प्रभाव जानते हो आप सभी? आ, आपने देखा होगा जो यूपी साइड के व्यक्ति होते हैं उनकी भाषा थोड़ी सी अलग होती है, होती है कभी ध्यान से अगर आपने सुना हो।
वहीं पर अगर हरियाणा के व्यक्ति की बात करें तो हरियाणा वाले व्यक्ति का जो स्वर होता है, जो बोलने का ढंग होता है, वो यूपी वाले व्यक्ति से बिल्कुल विपरीत है, बहुत ही अलग है। और अगर सामान्य हिंदी की बात करें तो उनका अलग है। राजस्थान चले जाएँ, देखिए वहाँ की भाषाएँ आपकी भाषाओं से अलग मिलेगी। आगरा चले जाएँ, वहाँ की भाषा में आपको अंतर मिलेगा। आप कर्नाटका चला जाए तो जहाँ पे भी आप अलग अलग जगह अलग अलग क्षेत्रों में जाएँगे तो वहाँ की भाषाएँ, बोलियों में भी उसी प्रकार से फ़र्क आता चला जाएगा। और इसी फ़र्क की मैं यहाँ बात कर रही हूँ। तो कुछ जो सामान्य सी जो यहाँ पे अशुद्धियाँ हैं वो यही दिखाई गई हैं कि हिंदी वैज्ञानिक भाषा है, इसके उच्चारण व लेखन में काफ़ी समानता है, इसलिए उच्चारण की शुद्धता अत्यंत आवश्यक है। ऊपर दिए गए शब्दों का शुद्ध रूप इस प्रकार है। कुछ जो शुद्ध रूप है वो कुछ शब्दों का इस प्रकार दिया हुआ है, देखिए नीचे दे रखे जैसे क्योंकि, ठीक है, सामग्री, या फिर हम दोनों को थोड़ा सा अगर देखा जाए तो ये देख लीजिए। अब देखो दोनों के अंदर आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है किस प्रकार से अंतर है। दोनों शब्दों को आप खुद ध्यान से देखिए। देखा आपने शब्दों को किस प्रकार से लिखे गए हैं। यहाँ पे जो शब्द है सामग्री, जो ऊपर लिखा है सामग्री, वो शब्द है सामग्री, ठीक है। तो सामग्री शब्द किस प्रकार से लिखना है ये आपने देखा। कार्यक्रम शब्द है यहाँ पे ऊपर जो लिखा हुआ है, जबकि सही शब्द क्या होता है, कार्यक्रम। कार्यक्रम होता है, कार्यक्रम नहीं होता। धोखा शब्द ना होकर धोखा शब्द होता है। पैतृक नहीं होता, पैतृक शब्द होता है, पैतृक नहीं होता। पारिवारिक नहीं होता, पारिवारिक शब्द होता है। दवाइयाँ शब्द नहीं होता, दवाइयाँ शब्द होता है। दवाइयाँ। हिंदू हिंदू। दीपावली दीपावली, ये सारे जो हैं सही शब्द हैं, ठीक है। अब नीचे कुछ सामान्य से अशुद्धियाँ आपको दी गई हैं, जिन्हें आप ध्यान से सब, सबसे पहले आप स्वयं देखिए इनको ध्यान से, तत्पश्चात मैं पढ़ती हूँ।
देखा आपने, अशुद्ध और शुद्ध अध्ययन शब्द है तो उसमें अध्ययन में इन्होंने आधा ना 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 इस प्रकार से लगा दी, जबकि शब्द क्या होता है, आधा ध और जो य जो है उसको लिखा जाता है। अध्ययन शब्द, अध्ययन यानी कि अध्ययन करना, जो हम कहते हैं पढ़ाई कर रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है। तो अध्ययन कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है, और सभी बच्चे घर पर अध्ययन ही करें। आधीन शब्द लिखा है, जबकि शब्द होता है अधीन। अधीन क्या होता है, अर्थ क्या है इस शब्द का? किसी व्यक्ति के अंडर, जिसको हम इंग्लिश में बोल देते हैं, उसी को यहाँ पे हिंदी में लिखा हुआ है अधीन। अधीन होता है, अधीन शब्द गलत है। और इसी प्रकार से ये जो शब्द लिखा हुआ है उन्नति, उन्नति जो है बड़ी की मात्रा लगी हुई है, गलत है। उन्नति में छोटी की मात्रा होती है, जिसका अर्थ होता है प्रगति, यानी कि आगे बढ़ना। किसी भी कार्य में हम बोलते हैं उन्नति करें, आप अपनी पढ़ाई के क्षेत्र में उन्नति करें, यानी कि आगे बढ़े, ठीक है, उन्नति करना। उपर्युक्त, उपर्युक्त लिखा हुआ है जो कि गलत है, इसको उपयुक्त बोलते हैं, उपयुक्त नहीं होता, उपयुक्त। चिन्ह, चिन्ह शब्द होता है, चिन्ह शब्द नहीं होता, चिन्ह शब्द होता है। ह के नीचे हलन लगाया जाता है और इसमें बहुत बार गलतियां करते हैं बच्चे, और इसलिए इस शब्द को थोड़ा सा लिख के भी प्रैक्टिस कर लें, जो शब्द है चिन्ह उसको कैसे लिखा जाता है, ठीक है। कवयित्री, जबकि शब्द है कवयित्री, तो कवयित्री में छोटी की मात्रा होती है, कवयित्री। निरपराधी, तो निरपराधी नहीं होता शब्द, निरपराध शब्द है, निरपराधी नहीं होता, ठीक है, निरपराध, निरपराध शब्द, ठीक है। आगे शब्द है, नीचे दे रखा है निरपराध के बाद परीक्षा, जिसमें छोटी की मात्रा लगी हुई है, ये शब्द जो है वो गलत है, परीक्षा ऐसे नहीं होता, बड़ी की मात्रा आएगी परीक्षा में। अनुग्रहित, तो अनुग्रहित नहीं होता, अनुग्रहित शब्द होता है, बड़ी की मात्रा, अनुग्रहित शब्द है। रामायण शब्द नहीं होता, रामायण शब्द होता है। ईर्ष्या नहीं होता, ईर्ष्या शब्द होता है, ठीक है, ईर्ष्या। साम्राज्य, साम्राज्य, साम्राज्य शब्द नहीं है, साम्राज्य शब्द है। आगामी, आगामी। आशीर्वाद जो शब्द है आशीर्वाद, इसको लिखेंगे आशीर्वाद। उपलक्ष्य, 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 ठीक है। उज्जवल शब्द है उज्जवल, उज्जवल शब्द जो है वो लिखा है उज्जवल, उज्जवल। आह्वान, आह्वान शब्द। अंतर्ध्यान, अंतर्धान, ठीक है, अंतर्ध्यान, अंतर्ध्यान, अंतर्धान। श्रीमती, श्रीमती। प्रदर्शिनी, प्रदर्शिनी, प्रदर्शनी। व्यवहारिक, व्यवहारिक, व्यावहारिक। पर्याप्त, पर्याप्त, पर्याप्त शब्द नहीं होता, प के नीचे र करके पर्याप्त नहीं होता, पर्याप्त शब्द है। ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान से देखिए किस प्रकार से अशुद्धियाँ होती हैं जो आप गलती करते हो। पर्याप्त होता है बेटा, यानी कि जो हमें पूरा हो जाए, ठीक है, पर्याप्त है ये हमें। व्यवहारिक यानी कि जो किसी से व्यवहारिक, जो व्यवहार है लोगों के साथ, वो कैसा है, व्यवहारिक, आपका जो व्यवहार से संबंधित होता है ये व्यवहारिक विचार धारा से संबंधित, व्यवहार से, व्यक्ति के बिहेव से। प्रदर्शनी होती है जो मेले में लगाई जाती है दिखाने के लिए, एग्जीबिशंस लगते हैं ना, उसको बोलते हैं हम हिंदी में, उसको प्रदर्शनी कहा जाता है। ठीक है, प्र प्रदर्शनी, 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 श्रीमती में दोनों बड़ी की मात्रा होती है। अंतर्धान यानी कि कोई व्यक्ति गायब हो जाता है उसको बोलते हैं अंतर्धान हो जाना। ठीक है, अंतर्ध्यान नहीं होता, अंतर्धान शब्द होता है वो। आगे आते हैं, उपलक्ष्य शब्द है, उपलक्ष्य शब्द होता है उपलक्ष्य, यानी कि किसी अवसर की बात हम कर रहे हैं कि इस अवसर पर, इस उपलक्ष्य पर, ठीक है, उपलक्ष्य। आशीर्वाद, आशीर्वाद शब्द नहीं होता, आशीर्वाद शब्द होता है। आगामी, आगामी, साम्राज्य, साम्राज्य। ठीक है, तो जो कुछ अशुद्धियाँ दी हुई है इनको ध्यान देंगे। आगे देखिए, और भी इसमें एग्जाम्पल आपको दिए गए हैं, बहुत सारे उदाहरण हैं, तो कुछ हम अन्य उदाहरण देख लेते हैं। जैसे बहुव्रीहि लिखा हुआ है, बहुव्रीहि में शब्द, अभी आपको केवल शब्द को जिस प्रकार से शुद्ध करना, अगर आपके एग्जाम में आए कि शब्द को शुद्ध करके लिखिए तो आपको शब्दों को शुद्ध करके लिखना है, ये ध्यान देना है। इस बात पे आपको, इस बात में आपको गलती नहीं करनी है, कहीं ऐसा ना हो कि आप वहाँ गलतियाँ कर रहे हो। बहु, बहुव्रीहि, बहुव्रीहि आपका शब्द है, जबकि शब्द होना चाहिए बहुव्रीहि शब्द, ब नहीं होगा, बहुव्रीहि शब्द होता है। ठीक है, व्रीहि शब्द है, बहुव्रीहि, बहुव्रीहि नहीं होता, बहुव्रीहि, व्रीहि छोटी की मात्रा। अत्याधिक नहीं होता, अत्यधिक शब्द होता है, इसमें अ की मात्रा नहीं होती है। अत्याधिक शब्द नहीं होता, अत्यधिक शब्द होता है। समान शब्द में दोनों जो, एक जो आपका आधा म और फिर पूरा म आता है, समान। श्रृंगार शब्द में श्रृंगार होता है, इसके नीचे र नहीं होता। पुण्य शब्द में पुण्य शब्द होता है, अण खाली वाला ण होता है पुण्य। नीलकंठ जो शब्द है, नीलकंठ शब्द होता है, न इस प्रकार से न लिखे, ऊपर न की बिंदु लगाई जाती है, कंठ। ठीक है, आगे जो ध्वनियाँ जो होती हैं जिसमें अंग से अंगूठी जो होती है बेटा, ध्वनियाँ होती हैं ये, तो जब हम बोलते हैं ना वहाँ पर हमें ये मतलब उनकी ध्वनि केवल हमें शब्दों पर सुनाई देती है, महसूस कर सकते हैं। नीलकंठ नीलकंठ। पूजनीय पूजनीय। पूजनीय नहीं होगा, पूजनीय शब्द होगा। स्वतंत्र स्वातंत्र्य। स्वतंत्र स्वातंत्र्य। आविष्कार आविष्कार। आविष्कार नहीं होगा, आविष्कार शब्द है, ठीक है। आविश, बड़ी आ की, बड़ा आ है, आविष्कार। दुर्दशा दुर्दशा शब्द है, ठीक है। दुर्दशा नहीं है, दुर, दुर्दशा शब्द है। कृपा नहीं है, कृपा। कृपा कृपा। साधु साधु, ठीक है। साधु साधु शब्द। प्रणाम प्रणाम। स्नेह स्नेह। नमस्कार नमस्कार, ठीक है। नमस्कार नमस्कार। धर्म धर्म। स्मरण स्मरण। स्मरण स्मरण। बारात बारात। अतिथि अतिथि अतिथि। अतिथि अतिथि। नक्षत्र नक्षत्र। क्रीड़ा क्रीड़ा क्रीड़ा। अतिशयोक्ति। देखो उन्होंने कहा अतिशयोक्ति, जबकि शब्द होता है अतिशयोक्ति, ऐसे लिखते अतिशयोक्ति अलंकार, जिसके अंदर आपका अतिशयोक्ति, जो आप, जो श है आपका, वो इस प्रकार से लिखा जाता है अतिशयोक्ति। संन्यासी संन्यासी शब्द एक एक जगत गुरु जगत गुरु शब्द है। क्षमा को क्षमा, शमशान चाहिए, ऋतु, ऋण, स्कूल, बीमारी, प्रसाद, वसंत, संजोग नहीं होता, संजोग कुछ लोग संजोग बोल देते हैं, संयोग शब्द होता है, संयोग से, संजोग से नहीं, संयोग से। आदर्श, गृहिणी, ग्र, गृहिणी, पृथक, पत्नी, लक्ष्मी, सड़क, मैथिली शरण, ठीक है, मैथिली शरण। कुछ नीचे वाक्य दे रखे हैं आपको वाक्य संशोधन करने के लिए। खरगोश को काटकर गाजर खिलाओ, तो क्या ये सही है? नहीं, क्या होना चाहिए? गाजर काटकर खरगोश को खिलाओ।
एक और उदाहरण यहाँ पे दिए हुए हैं। महात्मा गांधी भारत का राष्ट्रपिता था। महात्मा गांधी भारत का राष्ट्रपिता था। देखो, एक तो जब भी हम किसी बड़े महान व्यक्ति की या अपने से बड़े व्यक्ति की बात करते हैं तो हम था, वैसा था वैसा था, ऐसे नहीं बोलते हैं। ये तो सबसे बड़ी त्रुटियाँ ही हैं तो आपको ध्यान रखना है इस बात का, ठीक है? महात्मा गांधी भारत के राष्ट्रपिता थे। यहाँ शुद्ध गाय का दूध मिलता है। यहाँ गाय का शुद्ध दूध मिलता है। मेरे पिता शुक्रवार के दिन आएँगे। मेरे पिता शुक्रवार के दिन आएँगे या फिर बोलेंगे मेरे पिता कब आएँगे? शुक्रवार के दिन में लिखा है, मेरे पिता शुक्रवार के दिन आएँगे। अब जरा ध्यान से देखो, इसमें आपको गलतियाँ अच्छे से समझ में आएगी, कहाँ पे गलती है इसमें। जैसे यहाँ पे इन्होंने कहा है, मेरे पिता शुक्रवार के दिन आएँगे तो शुक्रवार भी लिखा है और दिन भी लिखा हुआ है तो हम ऐसे लिख सकते हैं इसे अलग अलग ना लिख के दो दो बार को, मेरे पिताजी शुक्रवार को आएँगे, ठीक है, या मेरे पिता शुक्रवार को आएँगे। बस इस प्रकार से आपको जो दो दो बार जैसे नित्य प्रातःकाल शब्द यूज़ कर लेते हैं तो प्रतिदिन भी वही शब्द होता है, प्रातःकाल सुबह के लिए प्रयोग होता है। तो देखो कहाँ पर एक ही शब्द को मतलब दो बार प्रयोग किया जा रहा है या फिर दो एक्स्ट्रा शब्द हैं जहाँ पे आपको लग रहा है कि इस शब्द की आवश्यकता ही नहीं होनी चाहिए थी, इस वाक्य के अंतर्गत दोबारा लिखा हुआ है। तो यही आपकी त्रुटियाँ होती हैं जिनको आपको पहचानना है और सही करके लिखना है। तो इस बात का आप ध्यान देंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और ध्यान से अपने वाक्यों में और शब्दों में गलतियाँ नहीं करनी है। चलिए आगे चलते हैं। आगे देखिए, एक वाक्य और लिखा है जिसमें है तुम अपना काम करो, तो उसमें कुछ आपका वाक्य रहा होगा तो उसी से संबंधित है, तुम अपना काम करो। चलिए आगे यहाँ पे बहुत सारे आपको एग्जाम्पल दे रखे हैं तो इन पे आप ध्यान देंगे। इस प्रकार अधिकांश विद्यार्थी लिंग, वचन, कारक, वर्तनी संबंधी अनेक अशुद्धियाँ करते हैं और भविष्य में ये गलतियाँ ना हो इस दृष्टि के लिए कुछ वाक्यों का संशोधन प्रस्तुत किया गया है जो बहुत बार गलतियाँ होती हैं, तो उसी से संबंधित यहाँ पर कुछ वाक्य दिए गए हैं जिनके शुद्धता, जिनको सही करके लिखने के लिए यहाँ बताया गया है। अशुद्ध वाक्य है और उसको शुद्ध करके लिखना है। तो यहाँ देखिए, हम आपसे कहे थे, शब्द है हम आपसे कहे थे, और पता है ये वाला वाक्य बहुत सी जगह पे लोग अब यूज़ भी करते हैं, एज it is use करते हैं। हम आपसे कहे थे। जब आप यूपी साइड जाओगे, बिहार साइड, यूपी साइड, तो वहाँ पे बहुत सारे ऐसे वाक्यों का प्रयोग मिल जाएगा आपको। हम आपसे कहे थे ना कि हमने बोलता है हमने आपसे कहा था, हम आपसे कहे थे ना हो गए हमने आपसे कहा था।
कृपया भोजन कर लो। मैंने आपको पहले ही बताया है, कृपया शब्द ऐसे नहीं लिखे, कृपा शब्द उसको बोला जाता है पहली बात तो। यहाँ पे शब्द जो लिखा हुआ है कृपया, जो उन्होंने लिखा है कृपा करके होता है, कृपा भोजन कर लो, तो कृपया भोजन कर लीजिए। या तो आप इसको ऐसे लिखेंगे कर लो को कर लीजिए, या फिर शब्द चेंज करेंगे कृपा लिखेंगे, कृपया भोजन कर लो, ठीक है। उसके पास केवल मात्र सौ रुपये। अब देखो केवल भी है और मात्र भी है, तो केवल का बेटा अर्थ भी वही होता है, केवल यानी कि ओनली, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं ओनली। तो ओनली जब आप वहाँ शब्द यूज़ कर रहे हो, प्रयोग कर रहे हो शब्द का, उसके पास केवल मात्र सौ रुपये हैं, तो मात्र या या तो आप प्रयोग करेंगे या केवल शब्द का, तो आप लिखोगे उसके पास केवल सौ रुपये हैं अथवा उसके पास मात्र सौ रुपये हैं। समझ में आया बच्चों? चलिए आगे। हम उसके पास से आ रहा हूँ। <laughs> हम उसके पास से आ रहा हूँ, हम उसके पास से आ रहे हैं, ठीक है। हम अगर आप प्रयोग कर रहे हैं कि हम, तो हम एक से ज़्यादा व्यक्ति हैं, चाहे वो दो हो, तो अगर दो व्यक्ति हैं तो आ रहे हैं, आ रहा तो नहीं होगा ना, जब दो व्यक्ति की बात हो रही है तो। तो इस प्रकार से आपको ध्यान देना है कि किसकी बात हो रही है वाक्य में। एक व्यक्ति है, दो व्यक्ति है, लिंग से संबंधित त्रुटि है, वचन से संबंधित त्रुटि है। वचन होता है बेटा जैसे एक वचन, बहुवचन, एक व्यक्ति है, दो व्यक्ति है। और लिंग वचन संबंधी या यानी कि कि वह स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, ठीक है। और उसी प्रकार से कारक से संबंधित भी होती है। हमने जो पढ़े थे कारक के कर्ता ने कर्म को कर्म से कहाँ पे से ने का के की कहाँ प्रयोग होगा कहाँ नहीं होगा, तो इस प्रकार की बहुत सारी अशुद्धियाँ हमें वाक्य में देखने को मिल जाती हैं, वही आपको नहीं करनी है, ठीक है ना। चलिए आगे देखते हैं अब। अब आप अवश्य सुने होंगे, जबकि वाक्य क्या होता है, आपने अवश्य सुना होगा। वह छत से गिर गया, वह छत पर से गिर गया। आप देखो यहाँ देखो पर भी है और से भी है, दोनों कारक साथ में दे दिए। वह छत पर से गिर गया, जबकि होना चाहिए वह छत से गिर गया। जो करेगा वह भरेगा, जबकि ऐसे नहीं होता, जो करेगा सो भरेगा, वह भरेगा नहीं होता। आप कहो, आप कहिए, आप कहो ना करके आप कहिए। ये गद्यांश पाठ्य पुस्तक से लिया गया है। यह गद्यांश पाठ्य पुस्तक से लिया गया है। अब इसमें क्या गलती है, गद्यांश की या ये की? यह शब्द होता है, ये नहीं होता। ये गद्यांश पाठ्य पुस्तक से लिया गया है। यह गद्यांश पाठ्य पुस्तक से लिया गया है। प्रधानमंत्री ने हस्ताक्षर कर दिया, तो प्रधानमंत्री ने हस्ताक्षर कर दिए, कर दिया ना होके कर दिए होगा। कुछ बच्चे क्या करते हैं, य के ऊपर एक ही मात्रा लगा देते हैं, जो कि गलती है, वहाँ ए आता है, य के ऊपर एक ही मात्रा नहीं आएगी।
पुस्तक पर नहीं लिखो, पुस्तक पर मत लिखो। जयशंकर प्रसाद बड़े अच्छे कवि थे। जयशंकर प्रसाद बहुत अच्छे कवि थे। ठीक है, बड़े अच्छे कवि थे, बहुत अच्छे कवि थे। महादेवी वर्मा एक कवि थी। महादेवी वर्मा कवि नहीं थी, कवित्री थी। ठीक है, लेखिका जैसे होते हैं लेखक लेखिका, ऐसे ही कवि और कवयित्री होते हैं। ठीक है बच्चों, कवयित्री शब्द होता है कव, उसके लिए हम कवि शब्द का प्रयोग नहीं करते हैं अगर वह स्त्री है। स्त्रीलिंग के लिए हम कवि शब्द का प्रयोग नहीं करते हैं, कवयित्री होता है। ये लिंग संबंधी यहाँ त्रुटि थी। हमारे को भी कुछ बताओ, हमें भी कुछ बताओ। वह प्रभु को दर्शन करने आया था, वह प्रभु के दर्शन करने आया था। ठीक है, वह प्रभु को नहीं, वह प्रभु के दर्शन करने आया था। मैं, तुम और वह घूमने जाएंगे। तुम वह, या तो बोलते हैं मैं, तुम और वह घूमने जाएंगे, या फिर तुम, मैं और वह घूमने जाएंगे। तुम, वह और मैं घूमने जाएंगे। एक गीतों की किताब ला दीजिए, गीतों की एक किताब ला दीजिए। देखिए शोर मत करो, देखिए शोर मत कीजिए। ठीक है, गत इतवार को वह जाएगा। देखो गत यानी कि जो गत इतवार को वह जाएगा, गत तो बीत गया हो, वह गत इतवार को गया था। गत का मतलब बेटा जो बीत गया वो होता है, वो होता है। ठीक है, मैं आपकी श्रद्धा करता हूँ, मैं आप पर श्रद्धा रखता हूँ। श्रद्धा करना नहीं होता, श्रद्धा रखना की बात होती है, श्रद्धा रखता हूँ। पिताजी वापस लौट आए हैं, पिताजी लौट आए हैं। हम यहाँ पर सकुशल पूर्वक है, हम यहाँ कुशल पूर्वक है। यद्यपि वह गरीब है किंतु ईमानदार है, यद्यपि वह गरीब है तथापि ईमानदार है। उसकी माँ बीमार थी अतः वह स्कूल न आ सका। उसकी माँ बीमार थी इसलिए वह स्कूल न आ सका। हिंदी के प्रचार में बड़े बड़े संकट हैं, हिंदी के प्रचार में बड़े बड़े संकट हैं, हिंदी के प्रचार में बड़ी बड़ी बाधाएं हैं। हिंदी के प्रचार में बड़े बड़े संकट हैं, हिंदी के प्रचार में बड़ी बड़ी बाधाएं हैं। तो देखा आपने संकट के लिए हमने बाधाएं शब्द का किस प्रकार से प्रयोग किया है। और आपको ये तो बेटा कुछ सिर्फ उदाहरण है, आप अपनी बुक से इसके लिए आप बहुत अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। मैं बार बार बोल रही हूँ, जितना लिख के आप अपनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज़्यादा आप किसी भी भाषा में निपुण हो सकते हैं। लिख कर तैयारी करना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो अंग्रेजी भाषा हो चाहे वो हिंदी भाषा हो। और सभी बच्चा, सभी बच्चों के लिए मैं बार बार बोलती हूँ कि सभी रीडिंग ज़रूर करें, पाठ को ज़रूर पढ़ें। उससे क्या होगा, एक तो आपकी रीडिंग हैबिट होगी, आपको पढ़ने में अच्छा भी लगेगा और आप जल्दी भी पढ़ पाएंगे और सही भी पढ़ पाएंगे। उससे आपकी अपने आप से जो त्रुटियां हैं वो कम होनी शुरू हो जाएगी। समझिए आप सभी। और सभी बच्चे अपना काम समय पर कंप्लीट करके सबमिट कर दीजिए जिसका काम पेंडिंग है। और बच्चे रिटर्न प्रैक्टिस कीजिए एग्ज़ाम के लिए। सभी बच्चे अभी से लिख कर प्रैक्टिस करें, ये मत सोचिए कि पढ़ लिया तो हो गया, लिख कर प्रैक्टिस करनी है। ओके, धन्यवाद।